आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के प्रमुख जलप्रपात, वो भी एक ट्रिक से, यानी कौन सा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है। तो वीडियो को पूरा देखिए, बहुत ही आसानी चैप्टर आपके लिए होने वाला है। चलिए करते हैं शुरू। तो एक साइड है जलप्रपात और दूसरी साइड है नदी, यानी कौन सा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है। तो सबसे पहले बात कर सकते हैं जोग या गरसोप्पा, यानी जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है, तो यह है शरावती नदी पर। अब देखिए आपको ट्रिक से कैसे याद रख सक-, याद रखना है। तो जोग, जोग यानी जोगी यानी कि योगी, तो जो योगी लोग होते हैं वो क्या हिदायत देते हैं, क्या शिक्षा देते हैं कि भाई शराब से दूर रहना चाहिए, यानी जो योगी लोग होते हैं वो शराब से दूर रहने की बात करते हैं। तो बस जोग, जोग यानी जोगी यानी योगी, और योगी लोग शराब से दूर रहने की बात करते हैं, तो क्या हो जाएगा शरावती नदी पर। उसके बाद है शिव समुद्रम जलप्रपात, यह है कावेरी नदी पर। अब देखिए शिव समुद्रम में वर्ड आ रहा है समुद्रम यानी समुद्र, और समुद्र में हम सभी जानते हैं इतना कूड़ा करकट, उसमें मतलब बहुत ही गंदगी हो रही है, तो हमें समुद्र की करनी चाहिए चिंता करनी चाहिए, मतलब बैरी करनी चाहिए हमें। तो शिव समुद्रम यानी समुद्र, और समुद्र की हमें करनी चाहिए बैरी यानी चिंता, तो बैरी से हो जाएगा कावेरी नदी। नेक्स्ट है चूलिया जलप्रपात और पुनासा। अब देखिए चूलिया और पुनासा आपको एक साथ देखने, पुनासा में जो साउंड आ रही है वो आ रही है मुहासा, है ना, क्या आ रही है मुहासा, और मुहासा किसे कहते हैं सर्दी को, और चूलिया यानी चूल्हा, तो मुहासा और चूल्हा का देखिए संबंध है। तो मुहासा और चूल्हा में हम क्या करते हैं, मतलब मुहासे में ठंड लगती है तो हम चूल्हे के पास जाकर बैठते हैं, और साथ ही साथ हम क्या ओढ़ते हैं, कंबल ओढ़ते हैं। क्या ओढ़ते हैं, कंबल। तो पुनासा यानी मुहासा, चूल्हा यानी चूल्हा, मुहासे में हम चूल्हे में जाते हैं और साथ ही साथ कंबल ओढ़ते हैं, तो कंबल से हो जाएगा चंबल नदी। तो चूलिया और पुनासा दोनों ही चंबल नदी पर स्थित हैं। नेक्स्ट है धुआंधार। अब देखिए धुआंधार में वर्ड आ रहा है धुआं, धुआंधार में क्या वर्ड आ रहा है धुआं। अब देखिए धुआं जो होता है, हम नॉर्मली लकड़ी को जलाते हैं तो तब निकलता है, लेकिन कैसी लकड़ी को जलाने पर जो थोड़ी नर्म हो, यानी कि पूरी सूखी ना हो, जो नर्म हो, तो धुआं जो निकलता है नर्म लकड़ी को जलाने से निकलता है। तो धुआंधार यानी धुआं, धुआं निकलता है नर्म लकड़ी को जलाने से, तो नर्म से हो जाएगा नर्मदा। तो धुआंधार जलप्रपात हो गया नर्मदा नदी पर। नेक्स्ट है बिहार। अब देखिए बिहार जलप्रपात है टोंस नदी पर। अब देखिए हार यानी हार और जीत का फैसला हम वैसे तो क्रिकेट में या किसी भी चीज़ में तो पहले बैटिंग कौन करेगा या पहले बॉलिंग कौन करेगा, तो इस हार जीत का जो फैसला करते हैं कैसे करते हैं, टॉस कुदाकर। तो बिहार यानी हार जीत का फैसला करते हैं टॉस से, तो टोंस नदी। नेक्स्ट है गोगक जलप्रपात। अब देखिए इसके लिए तो ट्रिक की जरूरत ही नहीं, ये गोगक नदी पर ही स्थित है, गोगक जलप्रपात, गोगक नदी। उसके बाद है पायकारा। अब देखिए पाई में वर्ड आ रहा है पाई और कारा यानी कार, तो पाई कार से हमको याद रखना है कि गिरी, पाई कार से गिरी, तो पाई कारा यानी पाई कार यानी पायकारा, और गिरी से हो जाएगा नीलगिरी क्षेत्र। तो पायकारा जलप्रपात नीलगिरी क्षेत्र में स्थित है। उसके बाद है येन्ना, येन्ना से हो जाएगा, देखिए मैं ये बताऊं आपको हुंडरू, तो येन्ना से यानी अन्ना, इसमें साउंड आ रही है ना अन्ना, और अन्ना क्या होता है, यानी अन्ना जो नाम होता है नॉर्मली मर्दों का नाम होता है, तो मर्द से हो जाएगा नर्मदा नदी। तो येन्ना जलप्रपात भी नर्मदा नदी पर ही स्थित है। उसके बाद है हुंडरू, हुंडरू यानी डरू, अब कौन डरू? डरू की यानी यहाँ पर साउंड आ रही है ना डर, तो कौन डरी हमको याद रखना कि भाई रेखा डरी। हुंड्रू यानी डरू यानी डर, तो कौन डरी? रेखा डरी। तो इस प्रकार हुंड्रू जलप्रपात हो जाएगा स्वर्ण रेखा नदी पर। तो देखिए दस इंपॉर्टेंट जलप्रपात थे जो काफ़ी ज़्यादा एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। I hope ये वीडियो भी आपको पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए जिसका इसका जिससे कि इसका बेनिफिट आपके दोस्तों को मिल सके। इसको लाइक कीजिए और अपना फीडबैक हमें कमेंट करना ना भूलें। तो thank you for watching friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।